मैं आज मैं आपको इस तेल लाइफ में आज फूस कैसे बणेगों करने के लिए सबसे पहले मैं आपको डॉप करना हらए तो सबसे पहले जैसे मैंने एपल बनाना है तो पहले पूरा एपल बना लिया ऐसे बहुत एजी हो जाता है यह देखिए यह जैसे मैंने एपल जो कर लिया और में स्ट्रॉबेरी बना लेगे यहाँ पर यह पूरी बना लेना चाहिए तो और उसके बाद जो पूर्शन आगे रखना है उसको आगे रखके बाकी का इरेज कर देंगे यह देखिए ऐसे ऐसी दूसरी स्ट्रॉबेरी भी अगर आपको नहीं आता है आता है तो आप हाफ बना लो नहीं तो ऐसे फूल बनाके उसको बाद उसको इरेज कर लेते हैं जो हाइलाइट करने हैं वह वाला पॉर्शन रखके और नीचे वाला पॉर्शन श्रिंग जैसे आप मैंने यह दोनों स्ट्रॉबेरि बनाई अब इसको हाइलेट करना इसको हाइट करना है तो ये नीचे वाली ऐसे ऐसे एरेज कर दिया ऐसे एपल में भी हमें अपनाना वी बनाएंगे बनाना बदाने के लिए यहां से ऐसे यह लाइन लाइन ड्रॉव करेंगे अब देखें कि यह दूसरा बनाना यहां से स्टार्ट करना है तो यह ऐसे लेके इसकी शेप बना लेंगे यह देखें यह बनाना की शेप आ गई अब सेम हम यह एपल लड़ा पार्ट बीच का इरेज कर देंगे तो हमारे बनाना हाइलाइट हो गए अब इसके कटन्स भी दरना लेंगा सही तो यह अब हमने ज्रॉ कर लिया है अब हम इसकी कलर्लिंग करने के लिए सबसे पहले हम स्केश्पेंट से आउट्लाइन करके उसके बदा कल्रिंग करने के लिए करने के लिए हम सबसे पहले स्ट्रॉबेरी कलर करेंगे यह लाइन से हमने करना है इसे लाइन से हमने फिल करना इसको लाइन आर्ट के त्रू आप छोटी चोटी लाइन पिना के इसको पूरा फिल कर लीजिएगा इसके बीच में हम थोड़ा से हलका सा येलो का इफक्त देके उसके बाद ब्लैक पैन से ऐसे इसको हाइलाइट कर देंगे ऐसे ही एपल भी ये देखिए चोटी चोटी सी लाइन से बना के हम इसको पूरा फिल कर देंगे आप थोड़ा सा पेंग कलर और येलो कलर भी इसमें मिक्स कर देंगे ऐसे बनानाज में भी कलर करेंगे येलो औरेंज ऐसे स्चोब देते जाएंगे फटाफट से और इसको ऐसे ग्रीन का थोड़ा से इफेक्ट देके पूरा येलो थोड़ा सा येलो और लगा के पूरा हम बनाना को कम्प्लीट कर लेंगे ऐसी मस्टर्ड का इफेक्ट देके ऐसे पूरा फिल करना है कर्टन बनाने के लिए ऐसे हम लाइन लाइन करके ये लाइन के साथ-साथ ऐसे लाइन नीचे को लाना है स्टोक पूरा यह देखें उपर से नीचे की तरफ लाना है ऐसी दूसरी प्लीट तीसरी प्लीट ऐसे ही पूरा कर्टन भी रेजी कर दीजिए आप आप भी ऐसी ड्रॉ करिए और मुझे वाट्सप पे शेयर करिए प्लीट